नमस्कार बच्चों, स्वागत है आपका Mission Shikshan Samvad की पढ़ाई से प्रतियोगिता तक की ऑनलाइन कक्षाओं में। बच्चों, दैनिक जीवन में हम धातु का उपयोग अनेक स्थानों पर करते हैं, जैसे कि बर्तन बनाने में, पाइप बनाने में, घर में, ज्वेलरी बनाने में, म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट बनाने में, तार बनाने में, सब्जी काटने के लिए चाकू बनाने में, कुल्हाड़ी बनाने में इत्यादि जगहों पर। अब प्रश्न ये उठता है कि ये धातुएं प्राप्त कहाँ से होती हैं? तो बच्चों, ये धातुएं हमें खनिज पदार्थों के रूप में भूपर्पटी से प्राप्त होती हैं। आइए जानते हैं खनिज किसे कहते हैं। भूपर्पटी पर प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाले अकार्बनिक तत्वों अथवा यौगिकों को खनिज कहा जाता है, जैसे कि हेमेटाइट, बॉक्साइट, अर्जेंटाइट, ग्रेनाइट इत्यादि। खनिजों के अनेक स्रोत होते हैं। कुछ खनिज हमें सिलिकेट की चट्टानों में मिलते हैं, जैसे कि ग्रेनाइट और बॉक्साइट। कुछ खनिज हमें समुद्री जल में मिलते हैं, जैसे कि सोडियम क्लोराइड, सोडियम आयोडाइड। कुछ खनिज हमें धातु और अधातु के रूप में मिलते हैं, जैसे कि स्फटिक, अभ्रक। और कुछ खनिज हमें धातु और अधातु तत्वों के यौगिकों के रूप में मिलते हैं, जैसे कि बॉक्साइट, कॉपर ग्लांस इत्यादि। परंतु बच्चों, हम सभी खनिजों का इस्तेमाल धातुओं को निकालने के लिए नहीं करते हैं, क्योंकि कुछ खनिज में धातुओं की मात्रा इतनी कम होती है कि उनसे धातुओं को निकालना बहुत महंगा पड़ेगा। तो हम उन्हीं खनिजों में से धातुओं को निकालते हैं जिनसे धातुएं अधिक मात्रा में और सरलता से मिल जाती हैं। तो ऐसे खनिज जिनसे धातु का निष्कर्षण अधिक मात्रा में सरलता से और कम लागत में हो जाता है, उन्हें हम अयस्क कहते हैं। अतः हम कह सकते हैं कि सभी अयस्क खनिज होते हैं, परंतु सभी खनिज अयस्क नहीं होते हैं। आइए अब हम एक तालिका के माध्यम से कुछ प्रमुख अयस्क और उनसे निष्कर्षित की जाने वाली धातुओं के बारे में जानते हैं। मैग्नीशियम मैग्नेसाइट नामक अयस्क से प्राप्त होती है और इसका रासायनिक सूत्र है M G C O three. Zinc calamine से मिलता है, सूत्र है Z N C O three. Lead galena से मिलता है, सूत्र है P B S. Copper copper glance से मिलती है, सूत्र है C U two S. Iron hematite से मिलता है, इसका सूत्र है F E two O three. Aluminium bauxite से मिलता है, इसका सूत्र है A L two O three point two H two O. Silver argentite से मिलता है, इसका सूत्र है A G two S. Calcium gypsum से मिलता है और इसका सूत्र है C S O four point two H two O. आइए अब जानते हैं कि भारत में खनिज कहाँ कहाँ उपलब्ध है। तो लोहा बिहार, उड़ीसा, एमपी, कर्नाटक और छत्तीसगढ़ में मिलता है। तांबा आंध्र प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश और राजस्थान में मिलता है। सोना कर्नाटक की कोलार खान तथा आंध्र प्रदेश में पाया जाता है। एल्युमिनियम मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, बिहार, उड़ीसा, तमिलनाडु, गुजरात, जम्मू कश्मीर में मिलता है। कैल्शियम सभी राज्यों में पाया जाता है। संगमरमर के रूप में ये राजस्थान और एमपी में पाया जाता है।
अपने नेक्स्ट टॉपिक धातु तथा अधातु के बारे में जानने से पहले आइए हम ये समझते हैं कि तत्व किसे कहते हैं। तो वो शुद्ध पदार्थ जो एक ही प्रकार के परमाणुओं से बने होते हैं उन्हें तत्व कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर हम देख सकते हैं कि हीलियम और ऑक्सीजन ये दोनों ही तत्व एक ही प्रकार के परमाणुओं से मिलकर बने हुए हैं। हीलियम में भी एक ही प्रकार के परमाणु हैं और इसी तरह ऑक्सीजन में भी एक ही प्रकार के परमाणु हैं। समस्त तत्वों को उनके गुणों के आधार पर दो भागों में विभाजित किया गया है, धातु और अधातु। जो इलेक्ट्रॉन त्याग कर धनायन बनाने की प्रवृत्ति रखते हैं उन्हें हम धातु कहते हैं। For example sodium, potassium, magnesium, lithium. अगर हम इन एग्जाम्पल्स में देखें तो लिथियम एक इलेक्ट्रॉन त्याग कर एल आई प्लस धनायन बनाता है, मैग्नीशियम दो इलेक्ट्रॉन त्याग कर एम जी टू प्लस बनाता है। इसी तरह एल्युमिनियम तीन इलेक्ट्रॉन त्याग कर ए एल थ्री प्लस धनायन बनाता है। आइए अब हम पढ़ते हैं धातुओं के गुणों के बारे में। धातुएं सामान्यतः ठोस होती हैं, सिर्फ पारे को छोड़कर, पारा द्रव होता है। धातुएं ऊष्मा तथा विद्युत की सुचालक होती हैं। धातुओं का घनत्व बहुत ज़्यादा होता है और गलनांक भी उच्च होता है, सोडियम और पोटेशियम को छोड़कर, जिनका कि घनत्व भी कम होता है और गलनांक भी कम होता है। धातुओं में विशेष चमक होती है जिसे धात्विक चमक कहते हैं। धातुएं ऑक्सीजन से क्रिया करके ऑक्साइड बनाती है। फॉर एग्जाम्पल सोडियम ऑक्सीजन से क्रिया कर सोडियम ऑक्साइड बनाती है। धातुएं विद्युत धनात्मक होती हैं। धातुएं अम्ल के साथ क्रिया करके हाइड्रोजन गैस उत्पन्न करती हैं। इसी तरह से धातुएं जल के साथ अभिक्रिया करके धातु हाइड्रोक्साइड और हाइड्रोजन गैस बनाती हैं। फॉर एग्जाम्पल सोडियम जल के साथ अभिक्रिया करके सोडियम हाइड्रोक्साइड और हाइड्रोजन गैस बनाता है। धातुओं में आघातवर्धनीयता तथा तन्यता के गुण होते हैं। आघातवर्धनीयता का मतलब होता है धातुओं को पीटकर उनकी पतली चादर बनाई जा सकती है और तन्यता धातुओं के खींचकर लंबे तार बनाए जा सकते हैं। जो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करके ऋणायन बनाने की प्रवृत्ति रखते हैं उन्हें हम अधातु कहते हैं, जैसे कि कार्बन, नाइट्रोजन, क्लोरीन इत्यादि। अब हम अधातुओं के गुणों के बारे में पढ़ेंगे। अधातुएं ठोस, द्रव तथा गैस तीनों अवस्थाओं में मिलती हैं। अधातुएं ऊष्मा तथा विद्युत की कुचालक होती हैं, ग्रेफाइट को छोड़कर। अधातुओं का घनत्व तथा गलनांक प्रायः कम होता है। ये ना तो आघातवर्धनीय होती हैं ना ही तन्य होती हैं। अधातुओं में कोई विशेष चमक नहीं होती है, ग्रेफाइट और आयोडीन को छोड़कर। अधातुएं ज़्यादातर मुलायम होती हैं। हीरा इकलौती ऐसी अधातु है जो कि कठोर होता है। अधातुएं विद्युत ऋणात्मक होती हैं तथा ऑक्सीजन से क्रिया करके ऑक्साइड बनाती हैं। जर्मेनियम, आर्सेनिक तथा एंटीमनी ऐसे तत्व हैं जिसमें धातु तथा अधातु दोनों के गुण पाए जाते हैं। तो ऐसे तत्वों को उपधातु कहा जाता है जिसमें कि धातु और अधातु दोनों के गुण पाए जाते हैं। हमारा आज का वीडियो यही समाप्त होता है और आपको अब ये प्रश्नोत्तरी हल करनी है और हम आपसे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।